Good morning class seven chapter number seventeen Advantage India okay तो ये एक आर्टिकल है जो टेरिबिन न्यूज़पेपर ने लिखा है, देखिए। तो जो टेरिबिन न्यूज़पेपर है, उन्होंने कुछ एनालिसिस किया होगा तो उन्होंने इंडिया इंडिया की एडवांटेज क्या है, ठीक है? इंडिया को किस और चीज़ से प्रॉफिट हो सकता है, उसके बारे में बताया गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं। English is the language which some regional chauvinist love to hate in public. ठीक है? इंग्लिश एक ऐसी भाषा है कि जिसे कुछ शॉविनिस्ट का मतलब होता है अंधराष्ट्रवादी। अंधराष्ट्रवादी वो होते हैं जो कहते हैं कि हम अपने ही देश से बहुत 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 ज़्यादा प्यार करते हैं, ठीक है? तो उसको कहते हैं शॉविनिस्ट। तो कुछ ऐसे शॉविनिस्ट हैं वो कहते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो अच्छी नहीं है। पब्लिक के सामने वो ऐसा शो करते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज अच्छी नहीं है, लेकिन अंदर ही अंदर उसको मानते भी हैं कि हाँ इंग्लिश ठीक है। फिर क्या होता है, it is other it is another matter that they themselves send their children to best English medium school in India और अब्रॉड। और ये बात अलग है कि वो अपने खुद के बच्चों को अपने खुद के बच्चों को बेस्ट इंग्लिश मीडियम में स्कूल में भेजना चाहते हैं, या या चाहे वो इंडिया में हो या इंडिया के बाहर हो, ठीक है। यानी कि शो तो वो ऐसा करते हैं कि English language is not good, लेकिन फिर भी वो अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम स्कूल में भेजना चाहते हैं। Thank to their short sight and parochial outlook, ठीक है। और वो अब ये जो राइटर है, ठीक है, उनकी जो सोच है, उनकी जो संकीर्ण सोच है, उसके लिए thank you. Even those school which used to teach language in primary class have done away with English. ये कह रहे हैं उनकी ऐसी सोच है जहाँ तक कि जो स्कूल थे, प्राइमरी स्कूल थे, जो प्राइमरी स्कूल थे, उन्होंने भी इंग्लिश को हटा दिया, ठीक है। Have done away with English, have done away with English, English को हटा दिया। They are suffering because of blanket ban has denied their student better opportunity of higher education and even employment. अब उसकी वजह से क्या हो रहा है, उसके जो बच्चे हैं, अब जो बच्चे जो हो रहे हैं, देखिए इंग्लिश आपको कभी भी नहीं सोचना चाहिए जो इंग्लिश इस तरह की लैंग्वेज है, इंग्लिश एक आपका इंटरनेशनल लैंग्वेज है और उसको सभी को सीखना चाहिए। अगर जो बच्चे हिंदी मीडियम से पढ़े होते हैं, मैं ये नहीं कह रही कि हिंदी मीडियम ख़राब होता है, ठीक है, बट एक कमांड आपका इंग्लिश में भी होना चाहिए। पर क्योंकि जैसे जैसे आप ग्रो करते हो, आपने देखा होगा कि कई सब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं कि वो इंग्लिश में होते हैं, और फिर अगर आपको अब्रॉड जाना हो, विदेश जाना हो, या आपको साउथ इंडिया जाना हो तो वहाँ आप देखेंगे there is जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश ही है, ठीक है ना। अब क्या होता है, जब इंग्लिश बच्चा पढ़ा ही नहीं है तो क्या हो रहा है, वो वहाँ पे क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, they are suffering. अब वो सफरिंग कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? Because of blanket has ban has denied their education better, उनकी जो बेटर अपॉर्चुनिटी है एजुकेशन की वो एक तरीके से लॉस्ट हो गई। अब वो, अब वो उनको एजुकेशन भी प्रॉपर नहीं मिल पा रहा है, यानी समझ नहीं पा रहे, और इवन एम्प्लॉयमेंट और रोजगार भी उनको नहीं मिल पा रहा है। ऐसा नहीं है कि जो पढ़े लिखे नहीं है, लेकिन ये एक आ रही है, एक हाई स्टैंडर्ड वाली बात आ रही है यहाँ पे। It is good, it is good that the National Knowledge Commission has boldly recommended making English compulsory in the school curriculum across the country from class 1। ठीक है, और ये एक हमारे लिए बेटर अपॉर्चुनिटी रही, एक गुड रहा हमारे लिए कि हमारा जो राष्ट्रीय ज्ञान आयोग है, यानी कि नेशनल नॉलेज आयोग है, उसने ये कह दिया है, उसने रिकमेंडेड कर दिया है कि इंग्लिश क्लास 1 से पूरे इंडिया में कंपलसरी होनी चाहिए। ठीक है, यानी कि क्लास 1 से सबको इंग्लिश पढ़ना ही है। There is, uh, no suggestion, sorry, there is one suggestion which must be accepted immediately if India is to retain its lang-, language skill advantage. ठीक है, और ये एक सजेशन है जिसको सबको एक्सेप्ट तुरंत कर लेना चाहिए। क्यों कर लेना चाहिए? यदि इंडिया अपनी लैंग्वेज स्कूल में आगे बढ़ना चाहता है, है ना, तो ये सजेशन सबको मान लेना चाहिए कि क्लास 1 से इंग्लिश कंपलसरी होना चाहिए। One field where China finds India is an advantage position is the availability of English speaking workforce. अब जो चाइना है वो देखिए कितना पावरफुल है, कितना शक्तिशाली, लेकिन वो देखता है इंडिया हमसे ज़्यादा है। क्यों देखता है? क्योंकि इंडिया के पास इंग्लिश स्पीकिंग वर्कफोर्स है। तो चाइना ये पाता है कि जो इंडिया है वो इसमें, इस फील्ड में हमसे आगे है, यानी कि स्पीकिंग में, इंग्लिश में हमसे आगे है। It is struggling hard to bridge the gap. और वो मतलब चाइना ऐसा सोचता है कि अब मुझे इसको, इस गैप को हटाना है, इस गैप को कम कर देना है, मेहनत करनी है, यानी कि अब चाइना में भी इंग्लिश को सीखा जा रहा है। There is no reason, there is no reason India should fritter away in its age. और यहाँ पे कोई रीज़न नहीं है कि जो इंडिया है अपने समय को क्या करे, अपने समय को नष्ट करे। No more than percent of Indian use to even as a school language. मतलब कई ऐसे स्कूल हैं जो इस लैंग्वेज को नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं? लेकिन आजकल तो सब हो रहा है। I think हो सकता है ये बहुत पहले का हो newspaper. The base can be built up only if more and more children take up the language at the earliest. ये कह रहे हैं कि जो बेस है, यानी कि देखिए जो जिस तरह से हम लोग घर बनाते हैं तो घर बनाने के लिए हमको सबसे पहले एक फाउंडेशन रखनी पड़ती है, एक नींव रखनी पड़ती है। तो जब नींव मजबूत होगी तभी घर मजबूत होगा। तो वहाँ पे क्या हो रहा है, the base can be built up, यानी कि जो नींव है वो तभी अच्छी बन सकती है जब बच्चे पहले से उस लैंग्वेज को सीखे रहें। अब देखिए हुआ क्या, in UP and Bihar, I don't know about Bihar, पर in UP I have seen, मैंने देखा है ये पे कि बच्चे क्या है हिंदी मीडियम पढ़ लेते हैं क्लास ट्वेल्थ तक, जो साइंस स्ट्रीम वाले बच्चे होते हैं, लेकिन जैसे ही वो बच्चे आ जाते हैं फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में, तो उनके जो सारी किताबें हैं, जो बुक्स है, वो सारी इंग्लिश में हो जाती है। तो बच्चा क्या होता है, कंफ्यूज हो जाता है, उसको समझ में नहीं आता, यानी उसको बहुत ज़्यादा टाइम लेना पड़ता है उस उन चीज़ों को समझने के लिए कि इसको इस, ये जो वर्ड है इसको इंग्लिश में क्या कहेंगे, ये कैसे होगा। तो इसलिए जो इंग्लिश लैंग्वेज बोला गया है क्लास वन से कंपलसरी कर देनी चाहिए, है ना। The parents of children are more than willing. अब बच्चों के जो पेरेंट्स होते हैं उनकी भी ये इच्छा होती है, उनकी बहुत ज़्यादा इच्छा होती है। क्या इच्छा होती है? Just look at the mad desire to get their wards admit to English medium school. उनकी ये डिज़ायर होती है, उनकी ये इच्छा होती है कि उनका जो बच्चा है वो इंग्लिश मीडियम स्कूल में एडमिशन ले या वो अपने बच्चों का स्कूल इंग्लिश मीडियम स्कूल में एडमिशन कराएं। It is narrow minded politician who play the villain. और जो नैरो माइंडेड पॉलिटिशियन होते हैं, जो कहते हैं नहीं इंग्लिश नहीं ठीक है, इंग्लिश ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, वैसे नहीं, तो वो एक रोल प्ले करते हैं। वही कहते हैं कि इंग्लिश नहीं होना चाहिए, नहीं पढ़ाना चाहिए, हाँ, लेकिन अपने बच्चों को भेजते हैं विदेश पढ़ने के लिए। To say that the burden of learning this foreign language is too much for young mind is humbug. वो कहते हैं यहाँ पे हम बैग लास्ट में, ठीक है, वो तो वो वो क्या बोलते हैं, ये बोल देते हैं कि अभी तो बच्चा छोटा है, ये फॉरेन लैंग्वेज उसके लिए सीखना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, अभी तो यंग माइंड है, छोटा बच्चा है, वो अभी सीखेगा तो ये ठीक नहीं है, उसके साथ ठीक नहीं होगा। लेकिन ऐसा नहीं होता, बच्चे जितने छोटे होते हैं उनका माइंड उतना ही फ्री होता है, उनके माइंड में आप जितना चाहो जो चाहो आप भर सकते हो, ठीक है ना। इसलिए देखिए बच्चे पहले जी क्या होता था, गुरुकुल में भेज दिया जाता था जब बच्चे पाँच साल के होते थे और ट्वेंटी फाइव ईयर तक वहीं पे रहते थे, तो उनका जो माइंड होता था वो अब क्या होता था, ब्लैंक होता था। तो जो गुरुजी थे वो अच्छी अच्छी चीज़ें उसमें फिलअप कर दिया करते थे। लेकिन आजकल क्या हो रहा है, मोबाइल आ जा रहा है, मोबाइल की चीज़ें हो जा रही है बच्चों के दिमाग में। ओके, सबके पास सब स्ट्रांग स्ट्रांग माइंडेड होते हैं, बस बशर्ते कि हम उसमें क्या डालते हैं। चलिए, तो जो पॉलिटिशियन होते हैं वो क्या बोलते हैं कि ये तो फॉरेन लैंग्वेज है, बच्चा सीख नहीं पाएगा, अभी तो छोटा माइंड है उसका, छोटा बच्चा है। लेकिन ऐसा नहीं है। At that age there is so much spare capacity that children can pick up language in a jiffy. ये कह रहा है ये एक ऐसी एज होती है जब बच्चे में बहुत ज़्यादा कैपेसिटी होती है कि बच्चा कुछ ही पल में, कुछ ही पल में कोई भी चीज़ को एक्सेप्ट कर सकता है, कोई भी चीज़ को ग्रहण कर सकता है। If only there are given the right environment, बस उसको सही माहौल देने की ज़रूरत है, यानी बच्चों को सही माहौल देने की ज़रूरत है तो बच्चे तो बहुत जल्दी कैच कर लेते हैं, क्योंकि बच्चे तो क्या होते हैं, नकलची होते हैं। In fact the exercise also help in understanding other subject better. और यहाँ तक कि जो एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज का मतलब वो कसरत व्यायाम नहीं, एक्सरसाइज होती है जो आप लोगों को दी जाती है करने के लिए कि बार बार रीड करो, पढ़ो, तो ये वो एक्सरसाइज है। तो एक्सरसाइज भी क्या होती है, दूसरे सब्जेक्ट को अंडरस्टैंड करने में हेल्प का हो जाती है, यानी कि दूसरा सब्जेक्ट भी उससे रिलेटेड होता है ना, तो दूसरा सब्जेक्ट भी हम अच्छे से पढ़ सकते हैं। जस्ट मान लीजिए आप इंग्लिश लैंग्वेज पढ़ रहे हो, कर रहे हो, तो इंग्लिश केवल इंग्लिश सब्जेक्ट केवल इंग्लिश की बुक में ही नहीं है, वो आपको एस एस टी में मिलेगा, साइंस में मिलेगा, सब सब में मिलेगा। तो इससे क्या होगा, जो दूसरे जो अदर सब्जेक्ट है उसको भी आपको समझने में हेल्प मिलेगी। Nine state have already introduce English as a compulsory subject from class one. अब हमारे ऐसे नाइन स्टेट हैं जिन्होंने क्लास वन से इंग्लिश को कंपलसरी कर दिया, कंपलसरी सब्जेक्ट बना दिया है। Other will be postponing the decision only to their own disadvantage and that of their children. और दूसरे लोगों ने अभी, दूसरे लोग ने अभी इसको पोस्टपोनिंग इस कर, कर, कर दिया है, लेकिन हो सकता है इन फ्यूचर में वो कर दें। Let us in India not spurn to chance to play our part in the global society emerging in twenty one century. तो ये कह रहे हैं आइए हम भारतवासी 21वीं सदी में उभर रहे वैश्विक समाज में अपनी भूमिका निभाते हुए ये मौका ना चूकें। यानी अब 21वीं शताब्दी है तो इंग्लिश लैंग्वेज सबके लिए बहुत ही कंपलसरी है, तो you have to learn English language. Okay, तो इंग्लिश लैंग्वेज को आपको बर्डन नहीं समझना। जस्ट लाइक कि हमारे यहाँ संस्कृत है, हिंदी है, वैसे एक इंग्लिश है, इंग्लिश एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है, तो कोई भी चीज़ नहीं छोड़ना है, ठीक है, अपनी संस्कृति को नहीं भूलना है, लेकिन आगे जो चीज़ें हमारे लिए अच्छी है उसको हमें एक्सेप्ट कर रहा है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज टाइम। चलिए देखिए, आ, ये क्वेश्चन है, आंसर क्वेश्चन नंबर D, answer the following question. Some regional chauvinist and deceitful because. कुछ रीजनल जो अंधराष्ट्रीय हैं वो छली कपटी धोखेबाज होते हैं, क्यों? आप इसको अपने से करिए, मैं बता देती हूँ इसको, तो उसको ट्रांसलेट करिएगा। वो इसलिए होते हैं धोखेबाज कि वो खुद तो क्या बोलते हैं कि English is not good language, but फिर क्या लिखोगे, but but they wanted to send their children in English medium school, है ना। देखिए यहीं पे है, हाँ very good, you can do, कर सकते हो आप लोग। चलिए अब ज़्यादा कुछ है नहीं यहाँ पे, उसमें क्वेश्चन आंसर ही है। अब क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, why are the some student denied a better opportunity. कुछ जो बच्चे हैं, या डिनाई मतलब मना करना है, लेकिन यहाँ पे डिनाई अपने आप ही हो जा रहा है कि बेटर अपॉर्चुनिटी कैसे मना हो जा रहा है, तो कैसे मना हो जा रहा है देखिए। ओ गॉड, देख क्या लिखा है, some student are denied of better opportunity because they are suffering to higher education and even employment. इसलिए हो जा रहा है क्योंकि एक तो वो हायर एजुकेशन के लिए सफ़र कर रहे हैं और उसके बाद उनको एम्प्लॉयमेंट की भी प्रॉब्लम हो रही है, है ना। देखिए कहीं कहीं बड़ी बड़ी कंपनियाँ वो ये पूछते हैं, do you know English, do you know English, do you know English. And some, some people who are well educated, he got, he or she got 95%, ninety, 99%, but they don't know English language, then तो वो कंपनियाँ क्या करती हैं, उनको डिनाई कर देती हैं। तो वो क्या होता है, इतने पढ़े लिखे होने के बाद भी एम्प्लॉयमेंट उनको नहीं मिल पाता, है ना। In which field does China find India is an advantage of advantage position? तो कौन सी है वो? वेरी गुड, या इंग्लिश में हमारा जो इंडिया है, इंग्लिश में, इंग्लिश स्पीकिंग में चाइना से ज़्यादा बेटर है, है ना। तो ये देखिए बहुत ही सिंपल है इसका आंसर। अब है question number four, how will the right environment for the learning English benefit the children?
At the small age, है ना, at the small age there is so much spare capacity that children can pick up language in jiffy. यानी छोटी उम्र में बच्चा कोई भी लैंग्वेज को आसानी से सीख सकता है, पल में ही सीख सकता है, उसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। Number five, how can India help an effective part in global society? कैसे इंडिया कर सकता है पार्ट अपना? तो क्या हो जाएगा, India can help an effective part in the global society to play its role, अपना रोल प्ले करके। तो उसका रोल क्या है? यस, गुड, गुड इन्वायरमेंट देना, अपना जो भी चीज़ें हैं उसको करना। Question number six, pick out two more words that describe the regional leader. तो एक तो हो जाएगा शवनिस्ट और दूसरा हो जाएगा पॉलिटिशियन। ओके, है ना, सिंपल। तो ये आपके सिक्स क्वेश्चन आंसर हो गए। अब आपका यहाँ पे लिखा है, uh, what are the latest recommendation of the National Knowledge Commission. तो देखो बेटा, ये यहीं पे था आपका, आप यहाँ से स्टार्ट करोगे इसका आंसर, हम्म, इसी पेज पे, पेज नंबर 89 पे ही आप स्टार्ट करोगे, यहाँ से स्टार्ट करना दा से, ठीक है। The National Knowledge Commission has boldly recommended making English compulsory in the school curriculum across the country from class 1. Okay, यही था ना, जो हमारा राष्ट्रीय ज्ञान आयोग ने यही बोला है कि क्लास 1 से इंग्लिश को कंपलसरी कर दिया जाए। सिंपल। लास्ट है आपका, the children can learn any language easily because, बच्चे कोई भी, अ, लैंग्वेज आसानी से सीख सकते हैं, क्यों? तो देखो बेटा, इसका यहीं पे आपका आंसर है, अ, आप बिकॉज लिखा है ना, बिकॉज के बाद आप लिख देना because there is so much spare capacity that the, मैंने बस देयर इज, बस इतना ही लिख दो, there is so much spare capacity, क्योंकि उस समय उनके पास बहुत ज़्यादा कैपेसिटी होती है लर्निंग करने की, यानी कोई भी चीज़ वो आसानी से सीख सकते हैं। तो आपका ये चैप्टर नंबर सेवनटीन, सेवनटीन ही था ना, ये 17 फिनिश हो गया। I think there are how many chapter in this, there are 23 chapter. तो ऑलरेडी ट्वेंटी ट्वेंटी जो चैप्टर है ऑलिव जार वाला, ये आपका हो चुका है। अब जो होंगे वो धीरे-धीरे आपको सेंड कर दिए जाएँगे। चलिए, इसके बाद आपका जो ये चैप्टर है 18 है, अ, the one who got away. तो बहुत ही लेंथी चैप्टर है बेटा, इसको टाइम लगेगा, तो इसको एक एक चीज़ समझाई जाएगी, बड़े ध्यान से आप पढ़िएगा। ओके, फिर मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।